Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो देखिए फ्रेंड्स, शाम का वक्त है और हमारे यहाँ अभी बारिश हुई है और मैंने जब अपना porch garden अभी दो दिन पहले आप लोग से शेयर किया है नया सेटअप, तो मैंने बोला था कि यदि मौसम अच्छा रहा, क्योंकि हमारे यहाँ अचानक से बारिश हो जा रही है बीच बीच में, तो अगर बारिश होगी तो मैं बहुत सारे जो मैंने प्लांट परचेज़ किए हैं उनकी रिपोर्टिंग करूँगी। तो आज मैंने सोचा आज मौसम भी काफ़ी अच्छा है तो क्यों ना मैं उन सारे प्लांट की रिपोर्टिंग कर लेती हूँ। तो आज मैं दिखाऊंगी फ्रेंड्स मैंने कौन-कौन से प्लांट की रिपोर्टिंग की है और रिपोर्टिंग के दौरान हमें कौन-कौन सी सावधानियाँ बरतनी चाहिए। साथ में ये भी बताऊंगी कि स्नेक प्लांट को हम एक प्लांट से हम ढेरों प्लांट कैसे तैयार कर सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और देखिए मैंने एक एक पत्तों से सिंगोनियम की ये नई वैरायटी है, इतने सारे प्लांट मैंने तैयार किए हैं। देखती हूँ यदि आज पॉट बचेंगे तो मैं इनको भी अलग-अलग करके पाँच से छः प्लांट तैयार करूँगी। तो सिंगोनियम को फ्रेंड्स आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और एक एक पत्तों से भी बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। कुछ कटिंग मैं और भी लेकर आई थी, देखिए जो अंजवाइन के प्लांट आते हैं और वाइंडरिंग ज्यू मॉस रोज़ की कटिंग लेकर आई थी, उसमें से बहुत सारे तो ख़राब हो गए लेकिन बहुत सारे ग्रो हो गए हैं। तो ये सारे कटिंग से लगने वाले प्लांट ऐसे होते हैं जिनको आप एक बार कोई सी भी कटिंग, अगर एक कटिंग भी ग्रो हो जाती है तो उससे आप ढेरों प्लांट बाद में तैयार कर सकते हैं। मेरे गार्डन में भी एक प्लांट ऐसा था वाइंडरिंग ज्यू जो बिल्कुल ख़त्म सा हो गया था फ्रेंड्स। मेरा ध्यान जो है उस ओर नहीं गया और धीरे धीरे करके मेरे सारे प्लांट ख़राब हो गए। लेकिन एक प्लांट जब अचानक ग्रो हुआ और मेरी नज़र उस पर पड़ी तो मैंने उससे कितने सारे प्लांट अभी तैयार किए हैं। वाइंडरिंग जू के मेरे गार्डन में आपको लगभग सभी जगह प्लांट दिखाई देते होंगे और उसका रीज़न यही है कि इतने सारे प्लांट होने के कारण कई बार हमारा ध्यान किसी प्लांट की ओर नहीं जाता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि जितने भी हैंगिंग बास्केट वाले प्लांट हैं उनको आप कम से कम एक एक बास्केट ज़रूर लगा कर रखिए ताकि आपको याद भी रहेगा और जब भी अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है या ख़राब होते हैं आपके प्लांट तो तुरंत आप उनमें से कटिंग लेकर लगा सकते हैं, नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो देखिए अभी कुछ प्लांट में फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हो रही है। अबोली तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है, जबकि मैं इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र अप्लाई नहीं कर रही हूँ। कुछ बोगनविलिया की मैंने कटिंग कर दी है, मैं उनको नया कुछ अच्छा शेप देना चाहती थी, इस वजह से मैंने कटिंग कर दी है। और अभी बारिश हुई है तो बारिश में तो आप समझ ही सकते हैं मौसम कितना अच्छा हो जाता है और सावरिंग करने से भी हमारा प्लांट बहुत अच्छा रहता है। और देखिए मैंने आज सुबह सावरिंग नहीं की, उसका नतीजा क्या हुआ, सारी पत्तियां जल गई है। तो हमारे छत्तीसगढ़ में फ्रेंड्स इस समय बारिश तो हुई है शाम को, लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा है तो दोनों टाइम सावरिंग करना पड़ता है। देखिए मैंने ये सारे प्लांट की मैंने रिपोर्टिंग की है, आगे वीडियो में मैं दिखाऊंगी कि कैसे मैंने इन सारे प्लांट को लगाया है, कौन-कौन सी सावधानियां बरती है।
और इन सारे प्लांट को मैंने यहाँ पर सीढ़ियों पर रख दिया है क्योंकि टेरिस पे बहुत ज़्यादा धूप आती है, ग्रीन नेट लगाने के बाद भी बहुत धूप आती है। तो मैं अभी इन्हें कुछ दिन यहाँ रहने दूँगी, बाद में फिर मैं इन्हें व्यवस्थित करूँगी। तो देखिए मैंने मिट्टी तैयार कर ली है और जो मैंने नए गमले लेकर मैं आई हूँ उन्हीं गमलों में मैं लगाऊँगी। तो गमलों में मैंने सात आठ होल बना लिए हैं और जो मार्केट से कैरी बैग आते हैं उनका इस्तेमाल आप गमले में मिट्टी के नीचे इस तरह रख सकते हैं, जिससे कि मिट्टी जो है बहकर बाहर गंदगी नहीं होती है, बाहर नहीं निकलती है। तो मैंने एग्लोनिमा को पहले रिपोर्टिंग किया है। तो सबसे पहले मैं एग्लोनिमा को निकाल लेती हूँ और देखिए कितनी रेतीली मिट्टी में लगा हुआ है। तो इसे मैं ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करूँगी, हल्की हल्की थोड़ी थोड़ी सी मिट्टी निकाल देती हूँ नीचे से और इसे मैं रिपोर्ट करूँगी। और मिट्टी तो मेरा आप देख ही रहे हैं, मैंने इस बार कितनी भुरभुरी मिट्टी मैंने तैयार की है, रेतीली मिट्टी। तो फ्रेंड्स मैंने मिट्टी सेम बनाया है। मैं किस तरह का मिट्टी बनाती हूँ मेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। मैं किसी प्लांट के लिए कोई विशेष मिट्टी नहीं बनाती, चाहे वो indoor प्लांट हो चाहे वो आउटडोर प्लांट हो, कोई सा भी प्लांट हो, मैं अपने गार्डन में एक ही प्रकार का मिट्टी इस्तेमाल करती हूँ। और मेरे गार्डन को जो मेरे डेली व्यूवर्स हैं वो देखते हैं मेरे प्लांट कितने हेल्दी हैं और कितने अच्छे से रहते हैं। तो मिट्टी के बिना तो प्लांट जो है ग्रोथ करें, कर कर लेंगे, लेकिन उतना अच्छा से मुझे नहीं लगता कि ग्रोथ होता होगा। बिना मिट्टी के प्लांट लगाना संभव है, लेकिन मिट्टी में जो आप प्लांट लगाओगे वो काफ़ी अच्छे से हेल्दी रहते हैं, ऐसा लगता है मुझे भाई। और जो है फ्रेंड्स इस तरह की मिट्टी मैं तैयार की हूँ। और आज मैंने क्या किया है, मैंने सेंट की मात्रा थोड़ी ज़्यादा कर दी है। वैसे तो एक पार्ट मैं हमेशा सेंट की मात्रा रखती हूँ, लेकिन इस बार मैंने डेढ़ पार्ट लिया है, डेढ़ गमले लिए हैं रेती के। और रेत में जो मोटे मोटे से जो दरदरे कंकड़ निकलते हैं उनको भी मैंने नहीं हटाया है, इसमें मिक्स कर दिया है। और मिट्टी देखिए कितनी भुरभुरी मिट्टी मैंने तैयार की है इस बार। तो इस तरह की मिट्टी मैंने इस बार इंडोर प्लांट के लिए लिया है और आप भी एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। और ये वाले जो एग्लोनिमा है इसकी जड़ें काफ़ी बड़ी बड़ी हो गई थी, तो कुछ जड़ों को मैंने हटा दिया है, कट कर दिया है। और बस आप गमले में मिट्टी डालिए और प्लांट को रख कर देख लीजिए कि कितने हाइट में आपका प्लांट, ज़्यादा हाइट तो नहीं हो रहा है, तो थोड़ी मिट्टी निकाल कर आप फिर से प्लांट को रख कर हाइट चेक कर सकते हैं और लगा सकते हैं। तो चलिए आ जाते हैं दूसरे टॉपिक पर कि एक प्लांट से ढेरों प्लांट कैसे तैयार करें। जब भी नर्सरी से स्नेक प्लांट लेकर आते हैं या कोई भी प्लांट लेकर आते हैं तो कोशिश ऐसा कीजिए कि एक पॉली बैग में कम से कम दो से तीन प्लांट हो। वैसे तो नर्सरी वाले एक ही प्लांट रखते हैं, लेकिन ज़्यादा दिन यदि नर्सरी में कोई प्लांट रहता है तो वो डिवाइड हो जाता है, ख़ास तौर पे जो डिवाइड होने वाले प्लांट है जैसे स्नेक प्लांट है। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें लगभग पाँच प्लांट मेरे बन जाएंगे। और इनकी पत्तियां जो ख़राब ख़राब सी पत्ती दिख रही है, तो स्नेक प्लांट को पत्तियों से भी ग्रो किया जा रहा है, तो पत्तियों से भी ग्रो हो जाते हैं। मैंने भी अपने गार्डन में ग्रो किया है और ये इतना ज़िद्दी प्लांट है कि एक साल में आपके पास बहुत सारे प्लांट हो जाएंगे। डिवाइड करके आप ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं।
और पत्तियों को भी मैं नहीं फेंकूँगी, पत्तियों को भी मैं ग्रो करूँगी, जिससे कि मेरे पास बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाएँगे। वैसे भी आप देख ही रहे हैं, लगभग इसमें पाँच प्लांट निकल जाएँगे। और स्नेक प्लांट तो हवा को शुद्ध करता ही है, साथ में फ्रेंड्स ये ज़्यादा केयर भी नहीं माँगता है। इसमें पानी जो है आप कम से कम पाँच से सात दिन में एक बार पानी दीजिए अच्छे से और बहुत अच्छे से ये ग्रो करता है। तो ये रफ एंड टफ चलने वाला प्लांट है और जो गार्डनर्स हैं उनको तो ज़रूर ये प्लांट लगाना चाहिए। हवा को शुद्ध करने वाले प्लांट को अपने घर पर ज़रूर ऐड कीजिए। तो इस तरह के देखिए मैंने अलग अलग डिवाइड कर लिए हैं, पाँच प्लांट मैंने तैयार कर लिए हैं और इनकी पत्तियाँ जो ख़राब सी दिख रही थी उनको भी मैंने हटा दिया है और उसे भी हम ग्रो करेंगे। तो स्नेक प्लांट में बहुत सारी वैरायटी आती है फ्रेंड नर्सरी में। मुझे ये वाला दिखा, ये डॉर्फ वैरायटी वाला है, बिल्कुल छोटे छोटे से होते हैं। एक स्नेक प्लांट है जिनकी पत्तियाँ काफ़ी लंबी लंबी होती है और ये वाली है डॉर्फ वैरायटी वाली। तो देखिए मैं इनको बिल्कुल चार से पाँच इंच के गमले में ही लगा रही हूँ छोटे छोटे गमलों में। और जब ये बड़े हो जाएँगे, अच्छे बड़े तो नहीं होंगे क्योंकि डॉर्फ वैरायटी वाले हैं, लेकिन यदि एक प्लांट में बहुत सारे प्लांट ग्रो हो जाएँगे तब मैं इनको डिवाइड करूँगी, तो काफ़ी लंबा समय लगेगा इनको। तो ये इतने इतने जो प्लांट है और इतने छोटे छोटे जो पॉट है इनके लिए सफिशिएंट है। इस तरह के छोटे छोटे चार इंच पाँच इंच के जो गमले हैं उसका इस्तेमाल तीन इंच के गमलों का भी इस्तेमाल आप इस प्लांट के लिए कर सकते हैं। तो मिट्टी देखिए, मेरी मिट्टी कितनी अच्छी मिट्टी बनी है और इस मिट्टी में ये प्लांट बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा और बहुत अच्छे से ग्रोथ भी इसकी आएगी। तो फ्रेंड्स मौसम का फ़ायदा उठाइए। यदि मौसम अच्छा है आपके यहाँ इस तरह से अचानक बारिश हो रही है, उस समय यदि हम कोई प्लांट रिपोर्ट करते हैं तो बहुत अच्छे से ग्रो होती है और कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता। तो आज मैंने सोचा हमारे यहाँ बारिश हुई है तो क्यों ना मैं जो मैंने परचेज़ किए हैं प्लांट उसको भी मैं आज रिपोर्ट कर लेती हूँ। और मैं पोर्च में रिपोर्टिंग कर रही हूँ, आप लोग देख रहे होंगे। उसका कारण ये है कि टेरिस में काफ़ी गर्मी है, वहाँ पर संभव नहीं हो पाता, इस वजह से मैं जो है पोर्च में मैं कर रही हूँ। तो देखिए मैंने किस तरह से अपने सारे प्लांट मैंने रिपोर्ट कर लिए हैं और सबको इस तरह से स्टैंड में रख दिया है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना मेरे प्लांट। और ये वाला देखिए ड्रेसिना की नई वैरायटी मैंने अपने गार्डन में ऐड की है। बहुत ही ग्रीन और येलो कलर के पत्तियां हैं, बहुत ही खूबसूरत। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैं गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियो बनाती हूँ। तो मेरे चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल पर ज़रूर विजिट कीजिएगा और किसी भी प्लांट की जानकारी आपको चाहिए तो मेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। तो फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ। Bye bye.